हाय एवरीवन, मैं सरिता, Saritafoodmagic से आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए garmagaramkachori की रेसिपी जो कि methi से बनी है। तो साथ में चाय और अचार भी है। तो आइए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिए है मैंने methi और बहुत ही जल्दी बनने वाली है ये रेसिपी। और methi को मैंने मिक्सी जार में डाल लिया है और साथ ही मैंने लिया है थोड़ा सा धनिया, हाफ इंच अदरक का टुकड़ा और इन सबको मैंने ग्राइंड कर लिया है। इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में जिसमें हमने आटा गूंदना है। और जो बचा है इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, अगर हमें पानी की ज़रूरत पड़ी तो फिर हम इसमें मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून लिया है कॉर्नफ्लावर। इससे जो हमारी कचौरियाँ बनेगी वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। और टू टेबल स्पून नमक, चूँकि वन पिंच ऑफ हींग डालेंगे इसमें। हींग भी बहुत अच्छा होता है, हींग हमें खाना ही चाहिए। और मैंने इसमें लिया है टू बाउल आटा, चूँकि मेरी फैमिली के लिए टू बाउल आटा काफ़ी है। आप अपने हिसाब से बनाइएगा।
और हाफ टेबल स्पून अजवाइन हाथों से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे।
दो कटोरी आटे के हिसाब से अगर आप बना रहे हैं तो यही मेजरमेंट रखिएगा। और आपने 250 ग्राम methi लेनी है और दो कटोरी आटा लेना है। उसमें आपकी अच्छे से जो कचौरियाँ हैं अच्छी बन जाएगी। अगर आप चाहें तो उसमें थोड़ा पालक भी मिला सकते हैं। जैसे मैंने तो धनिया मिलाया है और methi मिलाई है। अगर आप चाहें तो इसमें पालक भी डाल सकते हैं या बाथू होता है वो भी डाल सकते हैं। उसकी भी कचौरियाँ इसी तरह से बनती हैं और बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इसी तरह से आप एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। और आटा यहाँ हमारा बातों ही बातों में अच्छे से गूंदने वाला है, बस गूंद ही गया है क्योंकि हमने थोड़ा सा लास्ट में इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डाला है तो उससे आटा एकदम अच्छे से हो जाएगा। और इसको बीस मिनट के लिए रेस्ट पे रख दें। अगर टाइम ना हो आपके पास इतना तो आप इसको हाँ, साथ साथ भी बना सकते हैं, तब भी इसकी कचौरियाँ अच्छी आती हैं। मैंने तो उसको साथ साथ ही बनाया है। एक्चुअली मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं इसको बीस मिनट के लिए या दस मिनट के लिए रेस्ट पे रखूं। मेरी बेटी को जाना था स्कूल तो मैंने फटाफट से बना ली है। तो एक एक करके अब हमने यहाँ पे सभी पूरियाँ बेल लेनी है और एक साथ हम रख लेंगे तीन चार इकट्ठी बनाकर, ताकि टाइम हमारा बच जाए। ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया था, ऑयल अच्छे से गरम है और ये मैंने इसमें पूरी डाल दी है। इसको हल्का सा प्रेस करेंगे और साइड चेंज कर देंगे ताकि दूसरी साइड से भी आसानी से सिक सके। और ये देखिए एकदम फूली फूली पूरी बन गई है और हमने दूसरी पूरी भी साथ में डाल दी है ताकि जो हमारी पूरियां हैं जल्दी जल्दी सिक जाएं और समय की भी बचत हो।
ये पूरियाँ बहुत ही करारी और टेस्टी बनती है। ट्राई करना मत भूलिएगा। इसी तरह से मैंने सारी पूरियाँ तल ली हैं। अब एक प्लेट में मैंने टिश्यू पेपर रखा है और उसमें मैंने सभी कचौरियों को इस तरह से निकाल लिया है, जिससे कि जो ऑयल है वो टिश्यू पेपर में आ जाए और हमारी कचौरियाँ हमें मिल जाएं टेस्टी टेस्टी। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।